हेलो, गुद मॉर्निंग आल अफ्यू, माइनेम इस सरस्वती सिंग, योनिक इस्कूल में आपका स्वागत है, आज हम ग्रेड वन का पढ़ेंगे, इस चैप्टर का नाम है घोडा दोडा, सबसे पहले हम इसमें हम मैंने पढ़ाया है, इसके पहले ओ और औ की मात्रा, ठीक है तो ये एक पोयम है, पढ़ने के लिए है बस, लेकिन इसमें ओ और आ की मात्रा ही मिक्स है, देखो आप, ओ की मात्रा को और आ की मात्रा को, दोनों को रेड किया है ठीक है मतलब लाल रंग से किया है कि आप जान सको कि ये मातरा है ये जिससे सपोज मौ मौ पे ओ की मातरा मो टो टपे आ की मातरा टा मो टा मतलब इसमें कौन सी मातरा है ओ की ओ की यहाँ पे देखो आप लकडी काय घोडा मेरा दूर देश की सैर कराए, मोटा ताजा घोडा मेरा टबक टबक दोड लगाए नहीं चाता चाय पकड़े, भीगे चने ही सोक सिखाए, नदी चोक या चोरा है तक चुटकी में फोरन ले जाए चोरी पतली कोई सडखो मेरा घोडा दोडा जाए, लिखा है कि एक बच्चे ने बच्चा गा रहा है लकडी का उसका गोडा है, लकडी का लेकिन उसके उपर वो पोयम क्या गा रहा है कि लकडी का या घोड़ा मेरा उसका घोड़ा है और वो लकड़ी का है दूर देश की सेर कराए मतलब कहां तक कि पूरे दूर देश में जाना है वहां कि वो सेर कराए मोटा ताजा घोड़ा मेरा मतलब कि उसका घोड़ा कैसा है मोटा है ताजा है और वो उसका ही घोड़ा है ठीक है टबक टबक दोड लगाए कैसे दोड लगाएगा टबक टबक नहीं चाता चाय पकड़े उसको क्या नहीं चाता चाय पकड़े वो नहीं चाता है क्या खाए ठीक है बड़े सोक से खाए भीगे चने ही सोक से खाए मतलब भीगा चना होता है जो वो बड़े सोक से खाता है नदी चोक या चोरा हे तक नदी जाना हो चोक जाना हो या चोरा हे तक जाना है चुटकी में परन ले जाए तुरंत ले जाता एकदम समझ में आया चोड़ी पतली कोई सड़क हो चोड़ी सड़क हो पतली सड़क हो या कोई भी सड़क हो मेरा घोड़ा दोड़ा जाए कोई भी सड़क हो उसका घोड़ा क्या होगा दोड़ते ही जाएगा ओके ये दोनों हमने ये पोयम भी सीखा इसका अर्थ भी जाना और ये हमने O और O की मातराय भी और कहानी के रूप में देखा और पढ़ा ओके, थैंक यू, have a nice day